Good morning students. Students आज हम लोग जो है अपनी सेकंड बुक जो है statistics फॉर economics, ठीक है, इसको शुरू करने जा रहे हैं फिर से। अभी तक हम लोग इसमें चार चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, जो कि थे अपना collection of data, organisation of data, इन सब के बारे में पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है। हम लोग पहले से जानते हैं कि डाटा को कलेक्ट किया जाता है पहले, फिर उसको किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। देखो हम लोग पढ़ भी चुके हैं पहले, ये ये हम लोगों ने पढ़ा था कि collection of data, organisation of data. हम लोग ये ये दोनों पार्ट टॉपिक पढ़ चुके हैं कि डाटा कैसे कलेक्ट किया जाता है सेंसर और सैंपल टेक्निक से, ऑर्गेनाइजेशन कैसे किया जाता है उसका एज ए और टेलीबास हम लोगों ने क्वेश्चंस लगाए थे। आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा के बारे में, ठीक है, कि डाटा को कैसे प्रेजेंट किया जाता है। आपने डाटा कलेक्ट कर लिया अपने पास, ठीक है, आपने उस डाटा को ऑर्गेनाइज कर लिया सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक है, अब उसको किस तरीके से दूसरे के सामने प्रेजेंट करोगे, ठीक है, तो उसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक, जो कि है प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। अब यहाँ पे देखिए, डाटा जो है वो कई तरीके से प्रेजेंट किया जाता है, ठीक है, कई बहुत सारे तरीके होते हैं, जिनमें से कुछ तरीके आपकी बुक में दिए हुए हैं। देख, डाटा प्रेजेंट किया जाता है टेक्सटुअल फॉर्म में, टेबुलर फॉर्म में, ठीक है, डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन होती है, ठीक है, जोग्राफिकल प्रेजेंटेशन होती है। अलग अलग तरीके से डाटा को प्रेजेंट किया जाता है। तो आपकी इस चैप्टर में हम लोग आज जो बात करेंगे वो सिर्फ इस चैप्टर में जो बात करेंगे वो टेक्सटुअल और टेबुलर प्रेजेंटेशन की बात करेंगे, ठीक है। तो इन सबको पढ़ने से पहले हम लोग को ये पता होना चाहिए कि प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा होता क्या है। देखो, ऐसा होता है कि आप डाटा को कलेक्ट करते हैं पहले अपने पास, ठीक है, उसके बाद डाटा को ऑर्गेनाइज करते हैं इस टेली बाय के अकॉर्डिंग कि डाटा हमारा आ गया, उसको टेली बाय के अकॉर्डिंग हमने ऑर्गेनाइज कर लिया सिस्टमेटिक तरीके से। आ गया कि हमारे पास साठ लोगों का डाटा आया था, उसमें से जीरो से सात क्लास इंटरवल वाले कितने थे, आठ से पंद्रह वाले कितने थे, इस तरीके से हम लोगों ने पढ़ा था कि इस तरीके से हम लोग डाटा को ऑर्गेनाइज करते हैं। अब इसको हम प्रेजेंट कैसे करेंगे, तो ऐसा होता है, आप लोग जा, जानते होंगे कि जो चीज़ सामने आप सही से देख सकते हो उसको समझने में आसानी होती है। तो किसी भी चीज़ को प्रेजेंट करना, ठीक है, वो बहुत ज़रूरी होता है कि वो बहुत अच्छे से होना चाहिए प्रेजेंट, क्योंकि जो आ, जो आदमी आप आपने डाटा कलेक्ट किया है, जो वो देखेगा जिस किस तरीके से आपने उसको प्रेजेंट किया है, उस उसी से वो समझ पाएगा, ठीक है, उस डाटा के बारे में। तो पढ़ो, the presentation of data means exhibition of the data in such a clear and attractive manner that these are easily understood and analysed. क्या मतलब हुआ? डाटा को इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है, करना चाहिए। एग्जीबिशन मतलब कि इस तरीके से उसको शो करना चाहिए। एग्जीबिट मतलब ना, साइंस एग्जीबिशन लगाते हैं हम लोग, प्रेजेंट करते हैं, तो डाटा को इस तरीके से प्रेजेंट करें इतने क्लियर और अट्रैक्टिव मैनर में कि वो ईजिली अंडरस्टूड और एनालाइज किया जा सके, कि जो सामने वाला उस डाटा को देखेगा, समझेगा, समझने की कोशिश करेगा, उसको वो बहुत अच्छे से समझ में आए और उसको वो सही से एनालाइज कर सके। ठीक है, तो जब प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा की डेफिनेशन क्या हुई? The presentation of data means exhibition of data in such a clear and attractive manner that these are easily understood and analysed. ठीक है, तो ये तो आपको डेफिनेशन हो गई presentation. Presentation of data is very much important. ठीक है, there are many forms of presentation of data. बहुत तरीके की फॉर्म्स हैं प्रेजेंट डाटा को प्रेजेंट करने के, जिसमें टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन, आपकी टेबुलर प्रेजेंटेशन, डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे सिर्फ टेक्सचुअल और टेबुलर प्रेजेंटेशन के बारे में। ठीक है, डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन को हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन। टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन क्या होती है? देखो, ऐसा होता है, टेक्स्ट, टेक्स्ट मतलब समझते हो ना, जैसे आप लोग मोबाइल में कोई मैसेज टाइप करते हो, वो किस टाइप फॉर्म में होता है? वो टेक्स्ट के फॉर्म में होता है। तो टेक्सचुअल, और जैसे आपके घर में न्यूज़पेपर आता होगा सुबह सुबह, तो न्यूज़पेपर में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है ज़्यादातर, सॉरी, वो टेक्स्ट के ही फॉर्म में होती है। ठीक है, तो टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन जो होती है वो मतलब एक लिखित फॉर्म में, मतलब दो टेक्सचुअल टैबलेट दोनों लिखित, दोनों रिटर्न में ही होता है, लेकिन टेक्सचुअल जो होता है वो एक पूरा रिटर्न में होता है। ठीक है, मतलब एक पूरा एक आपको पैराग्राफ बना के दे दिया या एक सेंटेंस में पूरी में वो इन्फॉर्मेशन आपको दी होती है। ठीक है, तो उन ऐसी, ऐसी प्रेजेंटेशन को क्या कहा जाता है? टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन कहा जाता है। देखो, in a textual presentation data are a part of the text. Data जो है वो टेक्स्ट का पार्ट होता है ऑफ स्टडी और a part of description of the subject matter of the study. ठीक है, such, such a presentation is also called descriptive presentation. ठीक है, इस टेबुलर प्रेजेंटेशन को क्या डिस्क्रिप्टिव प्रेजेंटेशन भी कहा जाता है। तो मैंने बताया टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन का मतलब जो जो इन्फॉर्मेशन, जो डाटा टेक्स्ट के फॉर्म में, मतलब सेंटेंस के फॉर्म में आपके पास दिया हुआ हो, उसे कहते हैं टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन। जैसे इन्होंने क्या बताया? इन अ स्ट्राइक, एक स्ट्राइक हुई, call given by the trade, trade union ने एक स्ट्राइक कॉल करी जो कि शू मेकिंग इंडस्ट्री की थी। In the city of Delhi, Delhi में शू मेकिंग कंपनी ने, इंडस्ट्री ने, एक इंडस्ट्री के ट्रेड यूनियन ने स्ट्राइक कॉल करी। इसमें क्या बताया कि 50% of the workers reported for the duty, जिसमें से स्ट्राइक तो हुई लेकिन 50% वर्कर्स थे वो ड्यूटी पे आए, एंड ऑन 20 में से 20 इंडस्ट्रीज में से सिर्फ 2 इंडस्ट्री ही पूरी तरीके से बंद हुई। तो ये आपको एक इन्फॉर्मेशन दी हुई है जो कि रिटर्न स्ट्रेट लाइन में इस सेंटेंस के माध्यम से है। तो इस ऐसी इन्फॉर्मेशन को क्या कहा जाता है? टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा। ठीक है, आपको इन्फॉर्मेशन दी गई किस चीज़ की, कि स्ट्राइक कॉल करी गई है शू मेकिंग कंपनी की तरफ से, जिसमें से 50% वर्कर्स ड्यूटी पे आए हैं और दो कंपनियाँ, दो जो इंडस्ट्री हैं वो पूरी तरीके से बंद हैं बीच में से। तो ये आपको एक इन्फॉर्मेशन मिली। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन कहीं आपको लिखी मिले तो ऐसा समझ जाइएगा कि ये टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा है। ऐसे सेकंड एग्जांपल भी है, ये भी सेम है। अच्छा, सबसे बड़ी बात क्या होती है, जो टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा होता है आपका, वो जो है जब आपका डाटा जो है वो लार्ज मतलब स्मॉल क्वांटिटी में है तभी काम कर, तभी ऐसा टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा बन सकता है। अदरवाइज आपको टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा की ज़रूरत पड़ेगी। तो सुटेबिलिटी की बात करते हैं कि textual presentation of data suitable कहाँ पे होता है। देखो, textual presentation of data is most suitable when the quantum of data, quantum मतलब क्वांटम या quantity, quantum quantity of data is not very large, जहाँ पे डाटा की क्वांटिटी ज़्यादा ना हो। ठीक है, आपका पूरे शहर, शहर में पूरे देश की बात डाटा निकालना पड़े तो, तो बहुत ज़्यादा डाटा हो जाएगा, और ऐसे डाटा को आप कभी भी टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में, अ, नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। A small volume of data presented as a part of subject matter of the study becomes a useful supportive evidence to the next. इसका मतलब यही हुआ कि जब आपका डाटा जो है वो स्मॉल क्वांटिटी का होगा, स्मॉल वॉल्यूम का होगा, तभी आप इसको टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको दूसरा कोई मेथड इस्तेमाल करना पड़ेगा, आप टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में उसको शो नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसकी सुटेबिलिटी कहाँ पे आती है कि जब आपका डाटा स्मॉल क्वांटिटी का होता है। ठीक है, आप एक, ए, मान लीजिए एक इंडस्ट्री, सिर्फ एक इंडस्ट्री की ही बात करते हैं, सिर्फ एक पर्टिकुलर फर्म की ही बात करते हैं, ऐसी जगहों को डाटा जब इकट्ठा कर रहे हो ऐसे टाइम में तो आप इसको टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में आप दिखा सकते हो, टेक्सचुअल फॉर्म में शो कर सकते हो। ठीक है, जब यहाँ पे सिंगल इंडस्ट्री की बात हुई, ठीक है, लेकिन जब आप पूरे पूरे शहर की, पूरे पूरे देश की बात करेंगे, ठीक है, तब आप उसको टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में नहीं कर सकते। तो ये इसकी एक सुटेबिलिटी हो गई। इसका एक ड्रॉबैक पढ़ते हैं। ड्रॉबैक भी जो सुटेबिलिटी है वही ड्रॉबैक भी है इसका, मतलब स्मॉल क्वांटिटी का डेटा ही आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। लार्ज क्वांटिटी का डेटा अगर होगा तो वो टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में नहीं आएगा। तो ये इसका ड्रॉबैक है। अब देखते हैं कि टेबुलर प्रेजेंटेशन क्या होता है। तो टेक्सचुअल का मतलब मैंने क्या बताया कि जब सिंगल सेंटेंस में आपको डाटा दिया गया होता है। टेबुलर का मतलब आप समझ ही, इसके नाम से ही समझ सकते हो। टेबुलर मतलब जब डाटा आपको टेबल के फॉर्म में, रोज़ और कॉलम्स, टेबल में क्या होती हैं, रोज़ कॉलम्स, इनके माध्यम से जब डाटा आप शो करोगे उसको कहते हैं टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। देखो, a statistical table is a systematic organization of data in columns और रोज़। जब डाटा को सिस्टमेटिक तरीके से रोज़ और कॉलम्स में शो किया जाता है तो उसे कहते हैं tabular presentation of data. Vertical, vertical जो होती हैं, स्टैंडिंग लाइंस होती हैं, इन्हें क्या कहा, क्या कहा जाता है, कॉलम्स। और जो हॉरिजॉन्टल होती हैं इन्हें क्या कहा जाता है, रोज़। तो ये वर्टिकल लाइंस हैं, इन्हें कहा जाता है कॉलम्स, और इनको हॉरिजॉन्टल लाइंस को कहा जाता है रोज़। ठीक है, तो इन्हें कहा गया रोज़। अब देखो टेबुलर प्रेजेंटेशन होता क्या है। Tabular, tabulation involves the orderly and systematic presentation of numerical data in a, in a form design to allocated the problem under consideration. ठीक है, जब आप डाटा को रोज़ और कॉलम्स में सिस्टमेटिक तरीके से जो भी उसका न्यूमेरिकल डेटा है उसको शो करेंगे, उस टाइम को उसको कहा जाता है कि टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा होता है। ठीक है, tabul-, tabulation in its broadest sense is an orderly arrangement of data in rows and columns. जब रोज और कॉलम्स में आप डाटा को शो कर देते हैं तब उसे क्या जाता है, टेबल प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। अब देखते हैं कि इसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं। कंपोनेंट्स में देखो, टेबुलर प्रेजेंटेशन में कंपोनेंट्स की बात की जाती है तो सबसे पहले आता है टेबल का नंबर। आप जब भी टेबल बनाओगे, किसी को भी, भी कोई भी टेबल बनाओगे डाटा को शो करने के लिए, तो ऐसा तो है नहीं सिर्फ एक ही टेबल बनाओगे, टेबल तो बहुत सारी बनेंगी। ठीक है, तो उनको एक पर्टिकुलर नंबर देना बहुत ज़रूरी होता है ताकि आप इन फ्यूचर कभी भी उन टेब अगर देखना चाहो तो उस टेबल को आसानी से आइडेंटिफाई कर सको और उसका डाटा इस्तेमाल कर सको। क्या लिखा है, first of all a table must be numbered. ठीक है, different table must have different number. Her table का अलग नंबर होगा, जैसे ये है वन, ये हो गई टू, और बनाओगे थ्री, इस तरीके से आपकी टेबल्स का नंबर बढ़ता जाएगा। ठीक है, these numbers must be in the same order as the as the table. ठीक है, तो हर टेबल को अपना एक नंबर होना चाहिए। सबसे पहले क्या आएगा आपका, ये देखो फॉर्मेट आपको दिया हुआ है टेबल का, इन्हीं के इन्हीं के बारे में कंपोनेंट्स आपको बताए जा रहे हैं, तो मैं आपको दिखाता भी रहूँगा। सबसे पहले आता है टेबल नंबर। सबसे पहले यहाँ पे क्या पड़ जाएगा कि टेबल का नंबर क्या है, जैसे यहाँ पे वन डाल दो या दूसरी टेबल का दो नंबर डाल दो, जो ठीक है, कोई भी आप नंबर डाल सकते हो, मतलब आपके जो आपको सुविधा में लगे। वैसे सीक्वेंस रहता है तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो सबसे पहले क्या हुआ, टेबल का नंबर, उसके बाद टाइटल, कि टेबल जो आपने बनाई है वो उसका पर्पस क्या है, वो क्यों बनाई जा रही है, मतलब किस किस चीज़ के लिए बनाई जा रही है। A table must have a title, ठीक है, title must be written in bold letters, it should attract the attention of the reader. तो हमेशा जो टाइटल होता है वो बोल्ड और कैपिटल लेटर्स में लिखा जाता है, और ताकि वो जो भी उस टेबल को, उस डाटा को देखने आने वाला है वो उसको समझ सके कि जो जो टेबल बनी है ये किस चीज़ की टेबल बनी है। ठीक है, the title must be simple, clear and short. A good title must reveal the problem under consideration, the time period of the study, the place of study, the nature of classification of data. ठीक है, तो सेकंड क्या होता है आपका टाइटल। टाइटल में जो टेबल आप बनाने वाले हो रोज़ में और रोज़ और कॉलम्स के माध्यम से, उसका वो ये टेबल किस चीज़ की है, कि, कि किसी, किसी उसमें स्ट्राइक हुई है उसके बारे में है, या कोई ऐसा डाटा आपने इस, इस किसी स्कूल का डाटा इकट्ठा किया है तो उसका क्या टाइटल है रखा गया है, तो वो टाइटल यहाँ पे शो किया जाता है। ठीक है, तो सेकंड आपका कंपोनेंट क्या हुआ, टाइटल। थर्ड कंपोनेंट क्या होता है, हेड नोट। हेड नोट देखिए टाइटल का ही एक पार्ट होता है कि मान लो अगर टाइटल जो है वो अगर पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं दे पा रहा है, क्योंकि टाइटल हमेशा छोटा होना चाहिए, दो या थ्री, एक दो तीन, दो तीन वर्ड्स का होना चाहिए, इससे बड़ा, इससे ज़्यादा बड़ा टाइटल नहीं होना चाहिए। और टाइटल से अगर किसी को या आपको लगता है कि कोई आपके टेबल के बारे में नहीं समझ सकता है, तो बाकी का डिस्क्रिप्शन जो है वो आप उसके बारे में हेड नोट में दे सकते हैं। If the title of a table does not give complete information it is supplemented with a head note. अगर टाइटल जो है वो टेबल की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं दे पा रहा है तो बाकी की जो इन्फॉर्मेशन उस टेबल के बारे में जो भी आप देना चाहते हो वो हेड नोट में दी जाती है। ठीक है, head note completes the information in the title of the table. ठीक है, तो हेड नोट यहाँ पे दिया होता है, पहले आपको टेबल नंबर, फिर टाइटल, उसके बाद यहाँ पे आपको हेड नोट दे सकते हो। ठीक है, जैसे आपने टाइटल तो दे दिया कि ये, ये टेबल किस चीज़ की है। अब मान लो इस टाइटल से इस टेबल के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं मिल पा रही है, तो बाकी के जो भी इंफॉर्मेशन आप देना चाहते हो उस टेबल के बारे में वो हेड नोट में आ जाएगी। ठीक है, तो क्या अगला कंपोनेंट, थर्ड कंपोनेंट क्या हुआ, हेड नोट्स। हेड नोट के बाद, बाद आता है स्टब्स। स्टब्स क्या होते हैं? Stubs are titles of the rows of a table. These title indicate information contained in the row of the table. अच्छा, स्टब्स का मतलब क्या होता है? देखो भाई इसमें समझो, स्टब हेड इसे कहा जाता है, ठीक है। मतलब जैसे हम लोग एक टेबल बनाते हैं, ये मान लो टेबल बनाए, आप एक्सेल शीट पे जब काम करते होगे कंप्यूटर पे, ठीक है, तो, तो आपने देखा होगा कि ये तो आपकी टेबल बनी है, ये आपके कॉलम्स हैं, ये आपकी रोज़ हैं। तो रो का जो सबसे पहला कॉलम होता है उसमें आप इंफॉर्मेशन देते हो ना, सीरियल नंबर, सीरियल नंबर डाल देते हो वन टू थ्री, यहाँ पे टाइटल देते हो कि एज बच्चे की, क्लास कौन सा है, इस सब के बारे में लिखते हो। तो जो यहाँ पे ये रोज़ को हम लोग डिफाइन करते हैं सबसे पहले, इन्हें कहा जाता है स्टब्स। ठीक है, जो यहाँ पे शो करोगे रोज़ में सबसे पहला जो कॉलम होता है उसे क्या कहता है, स्टब। देखो stubs are title of the row of a table. Stubs जो हैं वो रो का टाइटल होते हैं, ठीक है, ठीक है। These title indicate information contained in the rows of the table. ये क्या शो करती हैं कि रो के अंदर क्या इन्फॉर्मेशन दी जा रही है इसके बारे में बताते हैं, ठीक है। स्टब हेड्स में मतलब रो हेडिंग होती हैं और स्टब एंट्रीज, स्टब टाइटल्स, ठीक है, और sub titles of the rows of the of the table, ठीक है, इन सब के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है, उसे क्या कहता है, स्टब हेड। नेक्स्ट होता है कैप्शन। कैप्शन क्या होता है? कैप्शन होता है, caption is the title given to the columns of the table. Stubs क्या था? Titles of the rows of the table, और कैप्शन क्या था? कॉलम, जो भी टाइटल है कॉलम्स ऑफ द टेबल, ठीक है। A caption indicate information content in the columns of the table. Caption may have sub heads when information, when information content in the column is divided in more than one class, ठीक है। हमने क्या बताया, स्टब्स जो होते हैं वो रो का टाइटल बताते हैं कि रो में क्या है लिखा हुआ है, और कॉलम्स में क्या है इसे कौन बताता है, caption. Caption with sub heads. यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन आप लिखोगे सबसे पहले, ये इसे क्या कहा जाता है, कैप्शन। तो सी से सी कैप्शन किसके लिए कहा जाता है? कॉलम्स के लिए। और स्टब्स क्या के लिए कहा जाता है? रोज के लिए। ठीक है, इस तरीके से याद रखो, सी से सी। अगर कभी पूछे आपके कैप्शन किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो कैप्शन इस्तेमाल किया जाता है कॉलम्स के लिए। कॉलम्स का जो टाइटल शो की शो करते हैं हमको, उसको क्या कहा जाता है? कैप्शन कहा जाता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि बॉडी और फील्ड। बॉडी और फील्ड मतलब body of a table means sum total of the item in the table. ठीक है, अब बॉडी को, इस पूरे को, इस पूरे को जहाँ पे आप पूरी इंफॉर्मेशन अपनी डाटा की फीड करोगे हर जगह पूरे रोज़ में, कॉलम्स में, उस पूरे सिस्टम को क्या कहा गया? Body. Body of the table और आइटम्स ऑफ द टेबल और सेल ऑफ द टेबल. ठीक है, जो भी आप डाटा फीड करना चाहते हो टेबल के अंदर, उस पूरे बॉडी, उस चीज़ को पूरे को क्या कहा गया? बॉडी। ठीक है, body of a table means sum total of the item in the table. Thus body is the most important part of the table, क्योंकि पूरा डाटा जो है वो बॉडी में ही फीड होता है। ये सब तो टेबल के इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि टेबल नंबर हो गया, टाइटल हो गया, हेड नोट हो गया, स्टब हेड हो गया, कैप्शंस हो गए, लेकिन मेन इंफॉर्मेशन जो भी है वो सब पूरी बॉडी में ही होती है। ठीक है, ठीक है, तो it indicates value of the various items in the table. Each item of in the body is called cell. अब यहाँ पे हर जगह आप जब एक्सेल की शीट पर काम करते होगे तो ऐसे इस तरीके से बना होता है। ठीक है, इस तरीके से आप देखोगे एक्सेल शीट कभी भी आपने काम किया होगा तो आपको पता होगा कंप्यूटर पे इस तरीके से पूरी शीट बनी होती है। ठीक है, इस तरीके से रोज़ बनी होती हैं, रोज़ हो गई, कॉलम्स हो गए, तो इसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन लिखी होती है और हर इन्फॉर्म हर बॉडी के उस पार्ट को क्या कहा जाता है? सेल कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद क्या हो, उसके बाद है फुट नोट्स। फुट नोट्स क्या होते हैं? Footnotes are given for classification of the reader. These are generally given when information in the table need to be supplemented. ठीक है, फुट नोट में आप अपनी इंफॉर्मेशन दे सकते हो उस टेबल के बारे में थोड़ी सी और, ठीक है, ताकि जो भी उस टेबल को देखने आया है वो समझ जाए कि क्या क्या टेबल क्या है और किसके इस्तेमाल के लिए है। These are generally given when information in the table need to be supplemented. ये तब लिखे जाते हैं फुट नोट जब इस इंफॉर्मेशन को जो बॉडी में आपने लिखी है इसको और सप्लीमेंट कर दिखे ताकि आप समझाने की कोशिश कर सको, उसके लिए फुट नोट दिया जाता है। और लास्ट जो होता है उसे क्या कहा जाता है? सोर्स। आपको शो करना होता है टेबल में source of the table, source of the data. When tables are based on secondary data, source of data is to be given. ठीक है, source of the data is specified below the footnote. It should give name of the publication or publisher, year of publication, reference, page number, etcetera.
लास्ट में क्या होता है, सोर्स में आपने जो डाटा कलेक्ट किया है वो सेकेंडरी, अगर अगर सेकेंडरी डेटा है तो वो कहाँ से लिया है आपने, ठीक है, कौन सी, कौन से पब्लिशर से आपने वो इस्तेमाल किया है, इस पूरी टेबल में कितने पेजेस हैं, ठीक है, और इसमें कौन पब्लिशर है इस टेबल का, ठीक है, उन सब पूरे के बारे में यहाँ सोर्स में शो करना पड़ता है। तो ये एक फॉर्मेट होता है आपका टेबल का, ठीक है, इसे कॉपी में नोट भी कर लीजिएगा। कंपोनेंट्स ऑफ टेबल, तो कितने कंपोनेंट्स हुए, आठ कंपोनेंट्स हैं टोटल। कौन कौन से, पहला पढ़ो टेबल नंबर, दूसरा है टाइटल, तीसरा है हेड नोट, चौथा है स्टब्स, फिर क्या है कैप्शन, सिक्स्थ है बॉडी एंड फील्ड, फुटनोट्स और सोर्स। तो इतने आपके, इसे कहा गया है टेबल प्रेजेंट। जब भी आप डाटा को टेबल मतलब रोज़ और कॉलम्स के फॉर्म में जब प्रेजेंट करने लगोगे तो उस, उस टाइम उसको क्या कहा जाता है, टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। तो आज हम लोगों ने पढ़ा फिफ्थ चैप्टर में क्या क्या प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, जिसमें से हम लोगों ने दो आज पढ़े, टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन और टेबुलर प्रेजेंटेशन, ठीक है। इसके कंपोनेंट्स पढ़ लिए हम लोगों ने। कल हम लोग इसके आगे का टॉपिक शुरू करेंगे। आज हम लोग वीडियो इतनी रखते हैं। कल हम लोग पढ़ेंगे कि भैया फीचर्स क्या होते हैं गुड कंपोनेंट्स के, ठीक है। एक गुड टेबल, जो भी टेबल आप बनाते हो उसके क्या क्या कंपोनेंट्स मतलब फीचर्स क्या होने चाहिए, मतलब अच्छी टेबल कैसे बनती है, ठीक है। तो इसके बारे में पढ़ेंगे। ये देखो पीछे एग्जाम्पल भी दिया है मैंने जो अभी आपको पढ़ाया। अभी टेबल शो करी तो वो टेबल का टेबल नंबर वन हो गई, ठीक है। फिर फॉर्मेट है, सेल हैं, हेड नोट्स हैं, ठीक है। Table number, title, head note, stub head, ठीक है। कैप्शन आ जाएगा पूरा, कॉलम कैप्शन आ जाएंगे, बॉडी पूरी आ जाएगी, ये बॉडी आपकी आ गई। देखो ये उन्होंने शो किया है टेबल नंबर, ये फॉर्मेट दिया है, ये एक्चुअल टेबल बनी हुई है। Table number, table number one, title क्या है, production of good food grams in India in दो हज़ार टू थाउजेंड इलेवन ट्वेल्व, ये इसका टाइटल है। अब इस टाइटल से मान लो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इस टेबल की नहीं मिल पा रही है तो हेड नोट में आपने लिख दिया total in lakhs tons and percentage, ठीक है। उसके बाद सब हेड्स में फूड ग्रेन्स, यहाँ पे क्या आ रहा है, फूड ग्रेन्स क्या क्या है, मतलब राइस हैं, वीट हैं और अदर अदर ग्रेन्स हैं। उसके बाद कैप्शन में क्या लिखा है आपने, production, total quantity, percentage of total food grains, ठीक है। फिर बॉडी में जो भी आपका डाटा आपने बनाया था वो शो कर दिया। फुट नोट में in others all remaining food grains are included. अब अदर्स में उन्होंने क्या कहा कि जो भी हमने बाकी के बचे हुए फूड ग्रेन्स हैं वो ले लिए। और सोर्स में क्या कह दिया, इकोनॉमिक सर्वे 2012-13 के अकॉर्डिंग हमने जो 11-12 की जो रिपोर्ट तैयार करी है वो हमने जो इकोनॉमिक सर्वे हुआ था 2012-13 में उसके अकॉर्डिंग बनाई है, उसके बिहाफ पे बनाई है। तो इस तरीके से टेबल आपकी बनती है। ये आपको टेबल दे दी, दे दी जाएगी और आपसे कहा जाएगा कि इसको टेबल टेबुलर प्रेजेंटेशन में शो करिए, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है आपका। बाकी का जो टॉपिक है हम लोग कल शुरू कर देंगे आगे का, ठीक है। तो आज हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया, टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन और टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। इसको आप कॉपी में नोट करते रहेंगे। और कल का टॉपिक हम लोग मैंने बता ही दिया, फीचर्स ऑफ गुड टेबल, और उसके आगे का जो भी टॉपिक काइंड्स ऑफ टेबल कितनी होती हैं, ठीक है, उन सब के बारे में हम लोग कल पढ़ेंगे। तो ठीक है, थैंक यू क्लास। कोई प्रॉब्लम हो अगर तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you class.